हेलो स्टूडेंट, आज हम छठवीं क्लास का एक नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, चैप्टर नंबर बारह। यह बीजीय व्यंजक या फिर Algebraic expression. मैं हूं परमानंद पटेल, स्वागत है आपका आपके अपने channel PN PATEL CLASSES पर। तो आइए देखते हैं बीजीय व्यंजक। पिछले वीडियो में आपने देखा चर संख्या के बारे में कि चर संख्या होता क्या है। तो वहां पर जो है हमने दो तीन चीजों को देखा है। एक तो हम देखे चर राशि या फिर इसी को हम बोल देते हैं चर संख्या। संख्याओं के स्थान पे जो प्रयोग किए जाते हैं अक्षर, उसको हम लोग चर राशि या चर संख्या बोलते हैं। जैसे यहाँ पर जो है आप अंग्रेजी का स्मॉल लेटर जो होता है ए बी से लेकर के वाई जेड, प्रायः इनका उपयोग करते हैं। कैपिटल का भी उपयोग हम कर सकते हैं। ये हो गया आपका चर राशि। ऐसे ही होता है अचर राशि। अचर राशि में ये भी हमने पिछले वीडियो में देख चुका है। जितने भी प्रकार के संख्याएं आपके, चाहे पूर्णांक हो, प्राकृतिक संख्या हो, पूर्ण संख्या हो, भिन्न हो, दशमलव हो, वो सब के सब जो है अचर राशि कहलाते हैं। मैं इसमें से कुछ जो है मैं लिख देता हूँ। यहाँ पे धनात्मक ले लिया, ऋणात्मक ले लिया, दशमलव वाला ले लिया, भिन्न वाला ले लिया, ये सब जो है आपके अचर राशि कहलाएंगे। अब इसके बाद देखते हैं हम लोग गणितीय संक्रिया। गणित में जो है मुख्य रूप से, मुख्य रूप से क्या, गणित में टोटल चार संक्रिया ही होते हैं और वो है जोड़ना, घटाना, गुणा और भाग। यदि हम किसी जगह जो है ये तीनों को एक साथ मिक्स कर दें, यानी कि उसमें चर राशि भी रहे, अचर राशि रहे, गणितीय संक्रिया रहे, और तीनों में से जो है कोई ना कोई एक भी अगर हम लिखते हैं तो थोड़ा कंफ्यूजन पैदा होता है, इसलिए हम सीधा बोलते हैं कि चर राशि, अचर राशि, गणितीय संक्रिया अगर एक साथ रहें तो वो आपका क्या कहलाता है, आपका बीजीय व्यंजक कहलाता है। जैसे एग्जाम्पल लेते हैं, मान लो हम कहीं पर लिख देते हैं तीन एक्स धन वाई। अब चेक करते हैं कि ये बीजीय व्यंजक है या नहीं, तो बिल्कुल ये बीजीय व्यंजक है। अब कारण चर राशि होने चाहिए, तो यहां पर आपको चर राशि दिख रहा है कौन सा, एक्स दिख रहा है, चर राशि आपको वाई दिख रहा है, तो पहला वाला तो कंप्लीट हो गया। दूसरा देखते हैं अचर राशि होना चाहिए, तो अचर राशि हमको यहां पर क्या दिखाई दे रहा है, तीन दिखाई दे रहा है, और गणितीय संक्रिया होना चाहिए, तो गणितीय संक्रिया हमको यहां पर प्लस दिखाई दे रहा है, यानी कि इसमें तीन एक्स धन वाई अगर लेते हैं, चर राशि, अचर राशि, गणितीय संक्रिया सभी जो है शामिल हो जाते हैं, इसलिए ये आपका चर राशि है। अगर एक दूसरा एग्जाम्पल ले, दो ए ऋण तीन बी, अब इसको चेक करते हैं कि ये आपका गणितीय व्यंजक, गणितीय व्यंजक बोलता हूँ, बीजीय व्यंजक है या नहीं। तो यहाँ पर भी वैसे ही हम चेक करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे चर राशि, बिल्कुल ए और बी है। अचर राशि बिल्कुल दो और तीन है। गणितीय संक्रिया बिल्कुल स्पष्ट रूप से दिख रहा है, यहाँ पर गणितीय संख्या संक्रिया के रूप में घटाना यानी कि ऋण का चिन्ह है। तो ये भी आपका एक बीजीय व्यंजक है। इसी प्रकार से और कोई भी हम संख्या ले सकते हैं। मान लो कहीं पर लिख देते हैं हम चार धन पांच एम। अब ये जो है है कि नहीं, बिल्कुल ये भी बीजीय व्यंजक है, क्योंकि यहाँ पर भी चर राशि हमको दिख रहा है एम, अचर राशि दिख रहा है चार और पांच, और गणितीय संक्रिया हमको क्या दिख रहा है, धन। अब यहाँ पर आपको ये हो सकता है कि भाई इसमें जो है गणितीय संख्या संक्रिया के रूप में या तो जोड़ना आ रहा है या फिर घटाना आ रहा है, गुणा और भाग तो दिख ही नहीं रहा है। तो यहाँ पर आप देख लीजिए तीन और एक्स दोनों के बीच में कुछ नहीं है, यानी कि यहाँ पर क्या होगा, गुणा। दो और ए के बीच में कुछ नहीं है, यानी क्या होगा, गुणा। तीन और बी के बीच में कुछ नहीं है, गुणा। पांच और एम के बीच में कुछ नहीं दिख रहा है, वहां पर भी है गुणा। अगर हम भाग की बात करें तो उसको भी हम लिख सकते हैं। मान लो कहीं पर लिखा है दो एक्स बटे तीन, तो यहां पर आ गया सब चीज आपका चर राशि एक्स, अचर राशि दो और तीन, गणितीय संक्रिया, इन दोनों के बीच में गुणा, और यहाँ पर दो एक्स और तीन के बीच में आ गया भाग। तो ये सब जो है आपके क्या कहलाएंगे, ये सब जो है आपके बीजीय व्यंजक कहलाते हैं। अब रही बात बीजीय व्यंजक जो हम लिख रहे हैं, यहां पर अगर मैं कहीं पर एक लिख देता हूं तीन एक्स, क्या ये जो है बीजीय व्यंजक है? बिल्कुल है, क्योंकि चर राशि एक्स अचर राशि तीन है और दोनों के बीच में गुणा का चिन्ह है, तो ये आपका तीन एक्स एक बीजीय व्यंजक है। अगर मैं लिख दूं दो ए, अगर लिख दूं ऋण पांच बी, अगर लिख देते हैं सेवन जेड, ये सब के सब जो है आपके बीजीय व्यंजक कहलाएंगे। क्योंकि यहाँ पर ये एक अकेला पद है, ये एक अकेला पद है, ये भी अकेला पद है, तो इस टाइप के जो आएंगे इसको हम लोग बोलते हैं एक पदीय व्यंजक। ठीक है, ये आपका एक पदीय व्यंजक कहलाएगा। अगला एग्जाम्पल लेते हैं, मैं दोनों को कनेक्ट करके लिख दूं। अगर लिख देता हूं तीन एक्स धन दो ए, या फिर लिख देता हूं दो ए ऋण पांच बी, या लिख देता हूं सात जेड ऋण पांच बी। अब यहां पर देखिए, इसकी बात करें, इसकी बात करें या इसकी बात करें, यहां पर प्लस के पहले एक पद, प्लस के बाद एक पद, यानी कि इसमें दो पद हो गए। यहां पर माइनस के पहले वाला एक पद और माइनस के बाद वाला एक पद, यहां भी दो पद हो गए, और इसी प्रकार से यहां पर भी दो पद। तो इस प्रकार के जो आते हैं इसको हम लोग बोलते हैं द्विपदीय व्यंजक।
इसी प्रकार तीन पद वाले भी ले सकते हैं, तीन एक्स धन दो ए ऋण पांच बी, ये जो है कैसे हो जाएंगे, ये प्लस के पहले प्लस के बाद और ये माइनस के पहले और माइनस के बाद, तो आपका ये एक पद, ये एक पद और ये एक पद जो है हो जाता है। और इस प्रकार के जो आते हैं इसको हम क्या बोलेंगे, त्रिपदीय व्यंजक बोलते हैं। ठीक, तो इस प्रकार से हमने देखा कि बीजीय व्यंजक क्या है, इसमें एक पदीय व्यंजक क्या होता है, द्विपदीय व्यंजक क्या होता है और त्रिपदीय व्यंजक क्या होता है। ये तीनों टाइप का व्यंजक यहाँ पर हम लोग देख चुके। अब यहाँ पर कंफ्यूजन ये होता है कि भाई कहीं पर अगर हम लिख दें दो एक्स गुणित तीन ए, क्या यहां पर भी दो पद होंगे? बिल्कुल नहीं, यहां पर केवल एक ही पद होगा। कारण ये है कि दो और तीन का गुणा करेंगे दो तिया छह और ए एक्स, तो ये आपका एक पदीय व्यंजक हो जाता है। तो फिर पह-, हम इसमें पहचान कैसे करें कि किसमें एक पद है, किसमें दो पद है और किसमें तीन पद है? इसका सबसे आसान तरीका ये है कि अगर दो पदों के बीच में प्लस या माइनस है तो वो अलग-अलग पद कहलाएंगे। यानी कि ये बोल सकते हैं प्लस या माइनस के द्वारा जो है हम अलग-अलग पदों को पहचानेंगे। यहां पर इन दोनों के बीच में प्लस या माइनस नहीं है, एक पद। इन दोनों के बीच में प्लस या माइनस नहीं है, एक पद। यहां पर भी पांच और बी के बीच में तो नहीं है ना, तो ये भी आपका एक पद कहलाएगा। यहां पर अगर हम देखते हैं तो ये प्लस के कारण इधर एक पद इधर एक पद हो गया। तो आप किसी व्यंजक में जो है प्लस या माइनस कितने लगे हैं वो आप चेक कर लीजिए, उससे एक ज्यादा कर देंगे तो आपको जो है मिल जाएगा क्या, पदों की संख्या। लेकिन कहीं कहीं गड़बड़ भी हो जाता है। जैसे मान लो मैं इसको चेंज कर दूं, ऋण सात जेड धन पांच बी कर दूं, अब बोलूं यहाँ माइनस एक प्लस एक दो तो है, इससे एक ज्यादा करके तीन पद बना देता हूं, नहीं होता है। यहाँ पर ये प्लस के इधर एक पद, प्लस के इधर एक पद, तो ये दो पद होंगे। थोड़ा सा अभ्यास की भी आवश्यकता है, लेकिन दो पदों के बीच में प्लस या माइनस को गिन करके या प्लस या माइनस को देख करके ही हम पदों की गणना जो है कर पाते हैं। इसके बाद हम देखते हैं सजातीय पद और विजातीय पद। आइए देखते हैं कि सजातीय पद होता क्या है। जैसे अगर हम दो पद लेते हैं, ठीक है, और उन दोनों पदों में दो चीज जो है, दो गुण जो है उसमें होना चाहिए। सबसे पहले तो चर संख्या या फिर चर राशि समान होने चाहिए, पहला गुण। दूसरा उसमें जो है चर संख्या का घात जो है समान होना चाहिए। ये दो चीज अगर सेम हैं तो उस कंडीशन में वो दोनों क्या कहलाएंगे, सजातीय पद कहलाएंगे। जैसे अगर ऋण तीन एक्स लिख दूं और इधर लिख देता हूं छह एक्स, अब ये दोनों की बात अगर हम करें तो यहां पर चर संख्या x, यहां पर भी चर संख्या x, यानी कि दोनों में चर संख्या कैसे हैं, बिल्कुल समान है। दूसरा, चर संख्या का घात जो है समान होना चाहिए, तो यहां पर भी x का घात एक, यहां पर भी x का घात एक है, इसलिए ये दोनों कैसे होंगे, समान पद होंगे, सजातीय पद होंगे। सजातीय पद या फिर इनको समान पद भी कहा जाता है, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। मान लो यहां पर ऋण सात बटे तीन वाई लिख देता हूं और यहां पर लिख देते हैं पांच वाई, तो ये दोनों भी आपके समान पद या फिर सजातीय पद कहलाएंगे। मान लेते हैं इसमें हम कोई घात लगा दें, एक बटे दो वाई का घात दो और लिख देते हैं आ, सात वाई का घात दो, तो ये दोनों भी समान पद कहलाएंगे क्योंकि चर राशि दोनों में y है, दोनों में घात दो दो है, तो इसलिए ये दोनों भी समान पद या सजातीय पद कहलाएंगे। अब यहां पर थोड़ा सा गौर कीजिएगा, अगर कहीं पर दो पद दिए गए हैं और यदि वो सजातीय पद नहीं है तो निश्चित रूप से क्या होंगे, विजातीय पद होंगे, अलग-अलग पद होंगे। तो आपको सजातीय पद पहचानने के लिए दो चीज जानकारी में होना चाहिए, चर संख्या समान हो और चर राशि का घात भी समान होना चाहिए। अगर हम कहीं पर एक पद लिखते हैं तो हमको उससे बहुत सारे चीज की जानकारी मिलती है। मान लो मैं एक बीजीय व्यंजक लिख दूं ऋण तीन एक्स का घात दो, अब ये है तो एक पदीय बीजीय व्यंजक, लेकिन इसमें हमको ढेर सारी चीजें जो है मिलेंगे। क्या क्या मिलेंगे? सबसे पहले तो हमको ये मिलने वाला है कि यहां पर जो है चर राशि क्या है, x। दूसरा क्या मिलेगा, x का घात दो। तीसरा क्या मिलने वाला है, ऋण तीन व x वर्ग का आपस में क्या हो रहा है, गुणा। अब यहां पर x वर्ग का गुणांक क्या मिल रहा है हमको, मिल रहा है ऋण तीन। अब इसके बाद जो है ये कंप्लीट जो है क्या है, एक पदीय व्यंजक और क्या मिल सकता है, ये जो है ऋणात्मक पद है। अब ये ऋण तीन एक्स वर्ग में इतने सारे जो है इंफॉर्मेशन छुपे हुए हैं कि यहाँ पर चर राशि x है, x का घात दो है, ऋण तीन और x वर्ग का दोनों के बीच यहाँ पे गुणा हो रहा है। X वर्ग का गुणांक अगर बोलें तो यहाँ पर ऋण तीन है, ये एक एक पदीय व्यंजक है और साथ में ये क्या है, ऋणात्मक पद है। तो इस प्रकार से ये जो है बीजीय व्यंजक का ये आपका एक इंट्रोडक्शन वीडियो था, जिसमें आपको बताया गया कि बीजीय व्यंजक होता क्या है, बीजीय व्यंजक में एक पदीय व्यंजक, द्विपदीय व्यंजक, त्रिपदीय व्यंजक क्या होते हैं, हम कैसे पहचानते हैं, और सजातीय पद और विजातीय पद क्या होते हैं। तो आज के वीडियो में जो है इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।